बिहार के खान एवं भूतत्व विभाग में बड़ा फेरबदल किया गया है। नमस्कार, आप देख रहे हैं देसवा ट्रांसपोर्ट और मैं हूं आपके साथ कुमार कौशिक। जी हां, सरकार ने खान एवं भूतत्व विभाग के पदाधिकारियों का स्थानांतरण किया गया है। बहुत सारे पदाधिकारी को इधर से उधर किया गया है। बताया जा रहा है कि कई कई वर्षों से एक ही स्थान पर बने हुए थे, जिसके कारण बहुत सारी गड़बड़ियां हो रही थी, भ्रष्टाचार व्याप्त हो रहा था और इसी के मद्देनजर सरकार ने बड़ा कदम उठाया है, बड़ा फैसला लिया है और बहुत सारे पदाधिकारियों को यहां से वहां स्थानांतरित कर दिया है। इसके लिए अधिसूचना भी जारी कर दिया गया है। श्री लाल बिहारी प्रसाद उप निदेशक अपने वेतनमान में तिरहुत अंचल मुजफ्फरपुर को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक खनिज विकास पदाधिकारी सारण के पद पर पदस्थापित किया जाता है। श्री मुकेश कुमार खनिज विकास पदाधिकारी मुख्यालय पटना को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक खनिज विकास पदाधिकारी नवादा के पद पर पदस्थापित किया जाता है। श्री मुकेश कुमार खनिज विकास पदाधिकारी नालंदा के अतिरिक्त प्रभार में भी रहेंगे। श्री सर्वेश कुमार संभव खनिज विकास पदाधिकारी दरभंगा को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक खनिज विकास पदाधिकारी पटना के पद पर पदस्थापित किया जाता है। श्री प्रणव कुमार प्रभाकर उप निदेशक अपने वेतनमान में पूर्णिया अंचल पूर्णिया को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक खनिज विकास पदाधिकारी किशनगंज के पद पर पदस्थापित किया जाता है। श्री पंकज कुमार खनिज विकास पदाधिकारी जहानाबाद को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक खनिज विकास पदाधिकारी मुख्यालय पटना के पद पर पदस्थापित किया जाता है। श्रीमती निधि भारती खनिज विकास पदाधिकारी पटना को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक खनिज विकास पदाधिकारी गया के पद पर पदस्थापित किया जाता है। श्री कुमार गौरव खनिज विकास पदाधिकारी पटना को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक खनिज विकास पदाधिकारी मुख्यालय पटना के पद पर पदस्थापित किया जाता है। सुश्री सुमन कुमारी खनिज विकास पदाधिकारी नवादा को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक खनिज विकास पदाधिकारी समस्तीपुर के पद पर पदस्थापित किया जाता है। श्री संतोष कुमार खनिज विकास पदाधिकारी छपरा सारण को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक खनिज विकास पदाधिकारी मधुबनी के पद पर पदस्थापित किया जाता है। सुश्री प्रिया दीपिका खनिज विकास पदाधिकारी मधुबनी को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक खनिज विकास पदाधिकारी दरभंगा के पद पर पदस्थापित किया जाता है। श्री बलवंत कुमार खनिज विकास पदाधिकारी मुख्यालय पटना को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक खनिज विकास पदाधिकारी सिवान के पद पर पदस्थापित किया जाता है। श्री बलवंत कुमार खनिज विकास पदाधिकारी गोपालगंज के अतिरिक्त प्रभार में भी रहेंगे। श्री नवेंदु सिंह खनिज विकास पदाधिकारी अरवल यथावत बने रहेंगे। श्री नवेंदु सिंह खनिज विकास पदाधिकारी जहानाबाद के अतिरिक्त प्रभार में भी रहेंगे। श्री केशव कुमार पासवान खनिज विकास पदाधिकारी सिवान को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक खनिज विकास पदाधिकारी भागलपुर के पद पर पदस्थापित किया जाता है।
श्री अनिल कुमार खनिज विकास पदाधिकारी सहरसा अतिरिक्त प्रभार सुपौल को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक खनिज विकास पदाधिकारी रोहतास के पद पर पदस्थापित किया जाता है। श्री अनिल कुमार खनिज विकास पदाधिकारी कैमूर के अतिरिक्त प्रभार में भी रहेंगे। श्री आनंद प्रकाश खनिज विकास पदाधिकारी भोजपुर को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक खनिज विकास पदाधिकारी सुपौल के पद पर पदस्थापित किया जाता है। श्री आनंद प्रकाश खनिज विकास पदाधिकारी सहरसा एवं मधेपुरा के अतिरिक्त प्रभार में भी रहेंगे। श्री प्रत्यय अमन खनिज विकास पदाधिकारी गोपालगंज को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक खनिज विकास पदाधिकारी पूर्णिया के पद पर पदस्थापित किया जाता है। श्री प्रत्यय अमन खनिज विकास पदाधिकारी अररिया के अतिरिक्त प्रभार में भी रहेंगे। श्री राजेश कुमार कुशवाहा खनिज विकास पदाधिकारी मुख्यालय पटना को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक खनिज विकास पदाधिकारी भोजपुर के पद पर पदस्थापित किया जाता है। श्री कार्तिक कुमार खनिज विकास पदाधिकारी कैमूर को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक खनिज विकास पदाधिकारी मुख्यालय पटना के पद पर पदस्थापित किया जाता है। श्रीमती वीणा कुमारी खनिज विकास पदाधिकारी मुख्यालय पटना प्रतिनियुक्त की प्रतिनियुक्ति समाप्त करते हुए अगले आदेश तक खनिज विकास पदाधिकारी मुख्यालय पटना के पद पर पदस्थापित किया जाता है। तो ये सारे पदाधिकारी हैं जिनको यहां से वहां स्थानांतरित कर दिया गया है, नए जगहों पर स्थानांतरित कर दिया गया है। कुछ ऐसे पदाधिकारियों का नाम मैंने बताया जिनको विशेष प्रभार भी दिया गया है। एक जिले में वो पदस्थापित तो रहेंगे लेकिन दूसरे जिले के प्रभार में भी रहेंगे। लेकिन Deswa News इन तमाम लोगों से ये अनुरोध करता है, अपील करता है कि आप जहां भी रहें बेहतर कार्य करें, बेहतर व्यवस्था बनाएं और भ्रष्टाचार को बढ़ावा न दें। इन्हीं बातों के साथ अब तक के लिए बस यही तक। फिर मिलते हैं नए मुद्दे नए सरोकारों के साथ। तब तक देसवा ट्रांसपोर्ट देखते रहिए। धन्यवाद।